Hello one this is Simranjeet Singh and welcome to my channel the Mini Shots. बात करते हैं कि क्या होता है जब आपकी जीपीए 2.0 से नीचे होती है 1.99, 1.98 और 1.89। एक ये बहुत ज़्यादा ट्रू स्टोरी है मेरे ही खुद के फ्रेंड की, जिसकी जीपीए 2.0 से कम थी, ऑलमोस्ट 1.89 जीपीए थी और दो जीपीए के लिए उसको चाहिए थे 0.11 जीपीए। और जैसे कि आप सबको पता है कि ऑल ओवर कनाडा में मैक्सिमम कॉलेजेस के अंदर 2.0 जीपीए चाहिए होती है ग्रेजुएट होने के लिए। अगर आपकी जीपीए 2.0 जी 2.0 है तो आप ग्रेजुएट होते हो, अगर आप उससे कम है तो फिर नहीं होते। और 2.80, 2.0, 2.1 कुछ भी हो सकती है, आप उससे ग्रेजुएट हो। 2.0 को मेंटेन करने के लिए कम से कम नहीं तो 60% या उससे अबव होने चाहिए आपके नंबर। सो मैं आपको ट्रू स्टोरी बताने लग रहा हूँ कि क्या मेरे जो फ्रेंड फ्रेंड की जो जीपीए थी 1.89 जीपीए थी, उससे उसको क्या परेशानी आई, फिर उसने कैसे उस चीज़ से वर्क परमिट लिया, जबकि उसको एक लेटर भी आ गया था कैनेडियन गवर्नमेंट आईआरसीसी से कि एज सुन एज पॉसिबल आपको कनाडा छोड़ना पड़ेगा। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं। इससे थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन आपको मिल सकती है, इसमें डरने वाली कोई बात नहीं है, बट बहुत सिंपल होता है। अगर आप कुछ चीज़ों को फॉलो करोगे अपनी लाइफ के अंदर, जब भी आप कॉलेज के अंदर पढ़ रहे हो, आप बहुत सिंपली उसको पास हो जाओगे और आपकी 2.9, 2.8 जीपीए तो आपकी आराम से बन जाएगी। सो, अगर आपको वीडियो अच्छी लगेगी तो आप लाइक शेयर कमेंट जरूर कर देना। थोड़ा सा मैंने इस बार गैप दे दिया, मेरे को मैं क्योंकि अभी ग्रेजुएट हुआ था तो मेरे को कुछ चीज़ें डॉक्यूमेंट्स इधर उधर करने थे, तो मेरे को टाइम नहीं मिल रहा था वीडियो बनाने के लिए। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या हुआ था कि उसकी जो मेरा फ्रेंड था उसकी जीपीए 1.89 जीपीए रह गई थी, जबकि वो ग्रेजुएट नहीं हो पाया था और उसका जो कि स्टडी परमिट था वो भी तीन महीने के अंदर ख़त्म हो रहा था। एंड उसको उसकी 1.89 जीपीए बनी कैसे? सबसे पहले उसने दो तीन चीज़ों के अंदर ध्यान नहीं दिया जो कि हमें देना चाहिए कि आपकी जो असाइनमेंट्स होती है, आपके जो ड्रॉप बॉक्स होते हैं, आपको उससे पहले आपने जमा करवा देना चाहिए आपको असाइनमेंट्स। आपकी जो भी डेडलाइन आपको टीचर देता है आपसे, आपको उस टाइम पे आपने असाइनमेंट जमा करानी है। आपके कोई क्विज़ होते हैं, आपको उस टाइम में क्विज़ देनी है। क्विज़ बहुत सिंपल सिंपल होते हैं। एंड जैसे कि आपको टीचर आपको बोलता है कि क्लास लगानी ज़रूरी है, तो आपको क्लास लगानी ज़रूरी है। इट मीन्स कोई उसकी कोई मतलब है कहने का, क्योंकि आप उसके कॉन्टैक्ट में रहते हैं और तो आपको क्लास लगानी चाहिए। ये सब चीज़ों का ध्यान रखोगे तो आपकी आप बहुत आसानी से ग्रेजुएट हो जाओगे। सबसे ज़्यादा कनाडा के अंदर क्या होता है कि आपको असाइनमेंट्स के ऊपर ही डिपेंड होता है कि आप क्लास में पास हो रहे हो या नहीं हो रहे, या कोर्सेज के अंदर पास हो रहे हो या नहीं हो रहे। सो, उसकी जो उसने बिल्कुल ध्यान नहीं दिया था वो था असाइनमेंट्स। असाइनमेंट्स उसने बिल्कुल टाइम पे जमा नहीं कराता था। एंड उसके बाद और कई असाइनमेंट्स तो वो बिल्कुल भी जमा नहीं करवाता था। अगर आप अगर टाइम पे नहीं जमा करवा रहे तो वो टीचर क्या करता है, आपके दस आ, कुछ मार्क्स काट लेता है, जैसे दस मार्क काट लिए, तो उससे भी कुछ फ़ायदा हो सकता था, बट उसने वो असाइनमेंट्स जमा नहीं करवाता था। तो उसके बाद सबसे पहले दिक्कत उसकी ये आई थी जिससे कि उसकी 1.89 GPA बन गई। अब वो उसने दो साल पूरे निकाल दिए, चार सेमेस्टर निकाल दिए, उसकी 1.89 GPA थी। इसका मतलब उसको पता लग चुका था कि वो ग्रेजुएट नहीं हुआ। अब वो क्या करता, उसने क्या किया कि उसने फ़ाइल दोबारा लगाई एक्सटेंशन के लिए कि मुझे एक्सटेंशन चाहिए मेरा स्टडी परमिट बढ़वाने के लिए कि मैं दो कोर्स उठा लूँगा। उससे क्या होगा कि दो कोर्स उठाने से कि जो उसकी GPA है 2.2.0 या 2 पॉइंट ऊपर उससे बन जाए। तो उसके अब उसने कोर्स लगाया, फ़ाइल लगाई आईआरसीसी में, कैनेडियन एक्स जो भी था गवर्नमेंट में, कि एम्बेसी के अंदर कि मेरे को एक्सटेंशन चाहिए। अब उसने वहाँ पे दिक्कत क्या करी, अब हम कोई हमें जब हम फाइल लगाते हैं तो हमें फंड शो करवाने पड़ते हैं कि हमारे पास इतने फंड्स है कि मैं जो दो सब्जेक्ट उठा रहा हूँ उसके उठाने के कैपेबल हूँ या नहीं हूँ। अब वहाँ पे स्ट्रिक्ट कोई ऑफिसर बैठा होगा, इसने शो करवाए कम से कम नहीं तो पाँच हज़ार डॉलर शो करवाने पड़ते, बट इसने करवाए थे पैंतीस सौ dollar show, thirty five hundred dollar show करवाए थे। उससे क्या हुआ, उसका वर्क परमिट फिर रिजेक्ट, स्टडी परमिट उसका रिजेक्ट हो गया और साथ ही साथ उसको लेटर भी आ गई कि मेल आ गया कि आपको जल्दी से जल्दी कनाडा छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि उसके पास स्टडी परमिट ख़त्म हो गया। एक्सटेंशन के लिए भी स्टडी परमिट था, वो भी उसने बिल्कुल ख़त्म कर, गवर्नमेंट ने दिया नहीं, तो बंदा टेंशन में आ जाता है, टेंस हो गया बिल्कुल ही। अब बुरी हालत, जब जब आप कनाडा में बैठ के आपकी पढ़ाई ख़त्म नहीं हुई, ऊपर से आपको कैनेडियन गवर्नमेंट ने एक्सटेंशन नहीं दिया, तो फिर आपकी बुरी हालत होना तो मायने रखती है। फिर उसने एक और कंसल्टेंट किया, कंसल्टेंट उस बंदे ने, वो ब्रैम्पटन का कंसल्टेंट, अगर किसी को नंबर चाहिए, बहुत बढ़िया कंसल्टेंट है वो। वर्क परमिट, स्टडी परमिट कुछ भी अगर आपने लगवाना है वहाँ से आप लगवा सकते हो, या फिर ओपन वर्क परमिट जो भी रहता है आपका स्पाउस का, वो भी आप वहाँ से लगवा सकते हो। उस बंदे ने कुछ एक एडिशनल लेटर लगवाई, कॉलेज से लेटर लिया, सपोर्ट लेटर ली, एडिशनल लेटर ली, उसके बाद उसकी पूरी एसओपी बना के फिर गवर्नमेंट के अंदर जमा करवाई, तो उसका सिर्फ चार दिन के अंदर उसका जो का स्टडी एक्सटेंशन था एक साल का आ गया। अब बंदे को रिलीफ मिला। बट इससे क्या दिक्कत आती है कि आ, बंदा टेंशन में आ जाता है, फिर बंदा के बाद पैसे के खर्च, पैसे का खर्च तो भाई यहाँ पे पानी की तरह होता है, फिर टाइम वेस्ट होता है। अब दिक्कत क्या थी, जब उसने फ़ाइल लगाई थी और जैसे उसका उसने फ़ाइल लगाई तो उसका जो पहली बार रिजेक्ट हुआ था फ़ाइल, उसके डेढ़ महीने बाद उसका वो रिज़ल्ट आया था। अब डेढ़ नब्बे दिन का आपको टाइम मिलता है कि आप नब्बे दिन के अंदर आप अपनी चीज़ को रिस्टोर कर सकते हो, रिस्टोरेशन पीरियड जिसको कहते हैं, आप रिस्टोर कर सकते हो। मगर आपने डेढ़ महीने फ़ाइल लगाई, वो बंदा काम भी नहीं कर सकता, तीन महीने उसने बिल्कुल काम नहीं किया। एंड उसके बाद उसके एक्सपेंसेस थे, फिर घर का खर्चा, ये सब चीज़ें कभी बिल्कुल भी रुकती नहीं है। फ़ोन का बिल जो भी था, ये सब चीज़ें नहीं रुकती। तो उसने डेढ़ महीना ऐसे ही टाइम निकाला एंड उसके बाद जब उसकी लेटर आई तो फिर उसको रिलीफ हुआ एंड उसका अब स्टडी परमिट, अब वो वर्क परमिट पे है इस टाइम पे। बट इससे जो हमें क्या सीख मिलती है कि आपको हर चीज़ टाइम पे करनी है, असाइनमेंट्स आपने टाइम पे जमा करवानी है, आपने जितनी असाइनमेंट करी है कोई दिक्कत नहीं है, अगर आप टाइम पे करके उस चीज़ को सबमिट करवाओ। क्विज़ टाइम पे होने चाहिए आपके। आपको अगर क्लास टीचर कहते कि क्लास लगानी ज़रूरी है तो आपको क्लास लगानी ज़रूरी है, it means कोई उसका मतलब है तो आपको क्लास लगानी चाहिए। जी, इससे क्या होता है कि आपकी हर चीज़ मैनेजेबल रहती है एंड आपको कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी लाइफ के अंदर या फिर कॉलेज को पास करने के लिए। कनाडा के जो कॉलेज रहते हैं वो बहुत ही सिंपल कॉलेज है, कोई पढ़ाई कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है, इसलिए आप आराम से उस चीज़ को पार कर सकते हैं। सो, ये एक छोटी सी स्टोरी थी और ये रियल स्टोरी है एंड <clears throat> इससे डरने की बात बिल्कुल भी नहीं है कि बस आप अगर चीज़ टाइम पे कर रहे हो तो आप उस चीज़ को आराम से निकाल सकते हो। So this is all about the video. अगर अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें एंड वीडियो को देखने के लिए थैंक यू सो मच.